नमस्कार, आप देख रहे हैं News4nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के खिलाफ सचिन पायलट की बगावत से ही सियासत जारी है। सचिन पायलट के खेमे के हाईकोर्ट जाने से लेकर बीजेपी के ऑडियो टेप तक हर दिन एक नया नाटकीय मोड़ सामने आ रहा है। अब ऐसे में देखना होगा कि इस पर आगे क्या कुछ फैसला होता है और क्या कुछ जानकारी मिलती है। लेकिन इसी बीच अशोक गहलोत ने एक बयान देकर सबको चौंका दिया है। अशोक गहलोत ने एक टीवी चैनल से दिए इंटरव्यू में कहा है कि अगर सचिन पायलट वापस आते हैं तो वो सबसे पहले उन्हें गले लगाकर उनका पार्टी में स्वागत करेंगे। राजस्थान के सियासी रण में दोनों खेमों नेताओं के बीच शब्दबान जमकर चल रहे हैं। ऑडियो टेप को लेकर जहां कांग्रेस पायलट के खेमे के दो विधायकों को सस्पेंड कर चुकी है, वहीं आज हाईकोर्ट में सुनवाई है। पायलट के आगे का सियासी सफर किस ओर मुड़ेगा, ये सुनवाई काफी हद तक तय कर सकती है। लेकिन अशोक गहलोत ने एक चैनल में दिए इंटरव्यू में कहा कि वो कभी भी पायलट के खिलाफ नहीं रहे हैं। राहुल गांधी भी जानते हैं, जब कभी भी संसदीय बोर्ड की बैठक हुई, मैंने हमेशा युवाओं की पैरवी की। ये लोग कल का भविष्य नहीं है, सीनियर जूनियर का माहौल बनाना ठीक नहीं है। उन्होंने कहा कि जब मैं सांसद बना था तो पायलट तीन साल के थे, हमारा उनके घर आना जाना था, वापस आएंगे तो सबसे पहले मैं उनको प्यार से गले लगाऊंगा। मेरा उनके प्रति बहुत स्नेह है। राजनीति तो राजनीति है, जिस परिवार के साथ व्यक्तिगत संबंध 40 साल से हों, आप समझ सकते हैं। आपको बता दें कि हॉर्स ट्रेडिंग को लेकर ऑडियो क्लिप जारी होने के बाद कांग्रेस पार्टी ने शुक्रवार को बीजेपी नेता और केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत और सचिन पायलट के खेमे के दो विधायकों की शिकायत एसओजी से की है। मुख्य सचेतक महेश जोशी की ओर से शिकायत पेश की गई। इससे पहले दोनों विधायकों को पार्टी से निष्कासित भी कर दिया गया। होटल फेयरमोंट में हॉर्स ट्रेडिंग के मसले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला और प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने इस मसले पर बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाए। सुरजेवाला ने बीजेपी नेता और केंद्रीय मंत्री जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत पर एफआईआर दर्ज करने और गिरफ्तारी की मांग भी उठाई थी। सीएम अशोक गहलोत ने कहा कि सचिन पायलट पहले बीजेपी में जाना चाहते थे, लेकिन इनके साथ कोई जाने को तैयार नहीं हुआ। इसके बाद उन्होंने नई पार्टी बनाने की सोची और चाहा कि राजस्थान में कांग्रेस को समाप्त कर देंगे। इन्हें लगा कि बीजेपी से मिलकर सरकारें बनती भी हैं, बिगड़ती भी हैं, तो मैं क्यों नहीं बन सकता।